हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं Documents Verification के बारे में। जी हाँ स्टूडेंट्स, कॉलेज एडमिशन की जो पूरी प्रोसेस है एक अगस्त से स्टार्ट हो चुकी है। सबसे पहले सभी बच्चों के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होता है। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद Documents Verification कराना कंपलसरी होता है। Documents Verification कुछ बच्चों का ऑनलाइन हो जाता है, कुछ बच्चों को ऑफलाइन गवर्नमेंट कॉलेज में जाकर कराना होता है। लेकिन बच्चों अब आपको गवर्नमेंट कॉलेज में Documents Verification कराने के लिए नहीं जाना है, आपका वेरिफिकेशन ऑनलाइन होगा। जी हाँ बच्चों, आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया है, चॉइस फिलिंग कर ली है, अब आपको थोड़ा इंतजार करना है। एक से दो दिन के अंदर आपका वेरिफिकेशन ऑनलाइन कंप्लीट हो जाएगा। Not verified जिसके में लिखा आ रहा है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको दस्तावेजों के सत्यापन के लिए शासकीय महाविद्यालय पर जाने की आवश्यकता नहीं है। शासकीय महाविद्यालय द्वारा दस्तावेज का ई सत्यापन किया जाएगा, मींस ऑनलाइन ही आपका वेरिफिकेशन गवर्नमेंट कॉलेज के द्वारा करा लिया जाएगा, हो जाएगा, ऑनलाइन आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। इसके बाद बच्चों देखिए यहाँ पे not verified जो लिखा हुआ आ रहा है, आपको अब ऑफलाइन जाने की जरूरत नहीं है, आपका वेरिफिकेशन ऑनलाइन हो जाएगा। आपको थोड़ा इंतजार करना होगा, एक से दो दिन के अंदर आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। और बच्चों किस तरीके से आपको चेक करना होगा कि आपका वेरिफिकेशन हुआ है या फिर नहीं हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों, जब आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा, सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं, फिर पेमेंट करते हैं, चॉइस फिलिंग होती है, चॉइस फिलिंग लॉक्ड होती है। इसके बाद यहाँ पे वेरीफाइड आपका हो जाता है। जी हाँ बच्चों, यहाँ पे टिक लग जाएगा जब आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, और अगर नहीं होता है तो यहाँ पे क्रॉस लगा होगा। अब आप कैसे चेक करते हैं, कर सकते हैं मींस कि वेरिफिकेशन आपका कंप्लीट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। मैं आपको पूरी प्रोसेस बता देता हूँ। वेरिफिकेशन चेक करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल या फिर क्रोम ब्राउजर में ई प्रवेश सर्च करना होगा और फर्स्ट लिंक जो आपके सामने आएगी इस तरीके से देखिए, इसको ओपन कर लेना है। ओपन कर लिया मैंने, ऑफिशियल वेबसाइट ई प्रवेश ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए एलिजिबिलिटी अंडर ग्रेजुएट, आप यूजी के लिए चेक करना चाहें तो इस पर क्लिक करना, पीजी के लिए इस पर। तो अंडर ग्रेजुएट पर मैं क्लिक करता हूँ। इसके बाद इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा बच्चों। यहाँ पे टिक करके I agree पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए न्यू रजिस्ट्रेशन फिल फॉर्म, यहाँ पे इतने ऑप्शन आपके सामने आ रहे हैं, लेकिन बच्चों ऑनलाइन देखिए यहाँ पे ऊपर जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, यहाँ पे ट्रैक कैंडिडेट स्टेटस, बच्चों यहाँ से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक आप जैसे करेंगे इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है। जब आपने रजिस्ट्रेशन कराया होगा, रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको जो मिला होगा उस पर एप्लीकेशन नंबर लिखा होगा, वो आपको डाल देना है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और नीचे यहाँ पे कैप्चर डाल देना है सात तीन दस। तो यहाँ पे डालने के बाद व्यू स्टेटस पर आप क्लिक करेंगे, आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा जो मैंने आपको अभी बताया था। देखिए यहाँ पे, हाँ, इस तरीके से आपके सामने ओपन हो जाएगा अब, और यहाँ पे आ जाएगा वेरीफाइड हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आपकी डिटेल ओपन हो जाएगी।